आज हम बात करें हैं खनी अधाना जन्पत पंच्वायत के तहट ग्राम पंच्वायत रिचाई की जहां पर पूर्व सर्पंच और सचिफ की मिली भगत से विकास कारियों में भारी ब्रिश्टा शार किया गया है। के तहट हम लोगों से मजदूरी कराई पर आर्स्ता खंबे मजदूरी के पैसे तक नहीं दिये। समागरी का उपियोग किया गया और कई निर्माण अधूरे पड़े हुए हैं और कई निर्माण जमीन से गायब हैं। जब समद में सचिफ से बात करनी चाही तो सचिफ का कहना है कि आपको जहां भी शिकायत करना है कर लो। मेरा कोई कुछ नहीं विकार सकता है क्योंकि मेरी सभी अधिकारियों से सेटिंग है और सभी को हिस्सा देता हूँ। रामीडों का ये भी कहना है कि कई हित ग्राहियों को वरद्धा पेंशन विद्वा पेंशन तक नहीं मिलती है। पर सकति कारिवाही करने काश्वासन दिया है। जो आपके पंच्यात में निरमाळकार के पैसे निकाली है और और जो निरमाळकार की रासी निकाली और अधूरे पड़े हुए इसकी सिकायद आपने कहीं कि है। कि क्यों नहीं कि अच्छा तो यह हम अभी समय रिचाई गाउं में हैं तो जो बिकासकार नहीं हुए और उनकी रासी निकाली गई इस बारे में आपको क्या जानकारी है को जानकारी है कि संसंगाट बनाया गया था कोई संसंगाट में ढोड़ पिरते कोई विकास यह नहीं हुई है यहाँ पर पर आपको यह पता है कि सचप दोवार पूरी रासी निकाली गई है और बिकासद्रमे नहीं कराया जर्मीन और इसके टीन सेट बगएरा नहीं है जो संसान गाट में यह कहां गैं सके टीन सेट मुर्ही है ऐसर्मprechen ने पूरा पैसा नीकाली है कि आ समस्या ब Bank करादा से कातीन अधिकी तो अध्या साथ कि और मुझा जाकि वास तूर रही काट दा अच्छा रासन नहीं मिलता फर आपको इतने बच्चे हैं आप गया है उत्या है क्या नाम है वाइजा शांतो रहा तो क्या समस्या है आपकी पुटिर कड़ाई सामुर्ड कुटिर को पाइसा यह नज्या किस्ट ने पर इस अलाव भगवत ने भगवत कोने वह पुटपन यादा सेकेर्टरी है अच्छा फिर आपने इसकी सिकायद की कहीं पर गजन्पत में पेसे वह गई और आप शमाजया पूटिर कर देखंगए नहीं देखेंगे रहे ही क्या समस्या की आपकी समय आपकी समय ह्रण spans कर यह कृज्ब कर दो जिना इसमैं कर दोören कि अधर्मा करें शेकर्टीं मुश्य-धूलिपा कि जी प्रति अधर्मा तो निभी है जो कर दो ध के जाल। ठीक सर्जों खणिया धाना के रिचाई ग्राइम पंचायत में पूर्ब सरपंच और रोजबा साहिव सज्जब की मिली बगत से जो बिनाकार के पैसे निकाले गए हैं इस समन्द में क्या गाएंगे सर अभी मेरे संग्यान में ऐसी बात आई नहीं है और आपके जडिये जो म हमारी का प्रगम बनाके धारबानवे का बसुली की जाएगी